हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका इस वीडियो में। आज के इस वीडियो का टॉपिक है तेरह बाई साठ HOUSE PLAN. ये plot तीन साइड से बंद है और ईस्ट साइड से ओपन है। ठीक है, ये जो इसके साइड साइड्स हैं ये अदर प्रॉपर्टी है, दूसरे की ज़मीन है, इस वजह से ये सिर्फ सामने से ओपन है। और यहाँ से अगर हम देखते हैं तो plot की जो लेंथ है वो सात फुट है और इसकी जो विड्थ है वो तेरह फुट है। ये plot का जो स्क्वायर फीट एरिया होता है वो 780 स्क्वायर फीट होता है। प्लस जैसा कि मैंने बताया आपको कि ये plot वन साइड ओपन है, तो इसमें वेंटिलेशन की भी बहुत ज़रूरत होती है। उसके लिए हमने क्या क्या किया है इसमें वो आपको इसमें देखने को मिलने वाला है। प्लस इसमें जो डिटेल्स होने वाली है वो आपकी टू डी डिटेल्स होंगी, प्लस आपको थ्री डी प्लान इसमें देखने को मिलेगा, प्लस और भी हम जो डिटेल आपको बताते हैं Costing, कॉलम्स वगैरह, ये सारी चीज़ें आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। सबसे पहले हम ये बात करते हैं कि ये प्लान हम और कौन-कौन से डायरेक्शन में किस दिशा में बना सकते हैं। तो ये प्लान को आप सारे दिशाओं में बना सकते हैं, आपका ईस्ट हो या फिर वेस्ट, नॉर्थ, साउथ, किसी भी दिशा में आप इसको बना सकते हैं, क्योंकि इसमें Vastu का कोई रोल नहीं है। अब हम बात करेंगे 3D plan की। दोस्तों ये हमारा 3D plan है, उसी प्लान का जिसके बारे में हम अभी डिस्कस कर रहे थे। इसका एक ओवरव्यू आप ले लीजिए। इससे क्या होता है, 3D plan दिखाने का मतलब होता है कि इससे आपको कुछ मटेरियल प्लस पेंटिंग प्लस और भी बहुत सारी छोटी-छोटी चीज़ें हैं, उसका आइडियाज़ मिल जाता है कि हम क्या-क्या कलर कॉम्बिनेशन लेकर इंटीरियर सही कर सकते हैं अपने घर का। तो सबसे पहले हमारा जो है यहाँ पे आ जाता है सीढ़ी का पार्ट। सीढ़ी के पार्ट में जो है हमने ये जो पत्थर है ये थोड़े से रफ वाले मैट फिनिश वाले पत्थर है, जिससे कि पैर स्लिप ना हो। आप अपने हिसाब से जो भी अच्छा लगे आप यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे हमने वाइट फ्लोरिंग ले रखी है, मार्बल मान सकते हैं आप इसे। और यहाँ पे सीटिंग आप देख लीजिए, ये हमारा ड्राइंग रूम का एरिया है। इसमें हमने वॉलपेपर यूज़ किया हुआ है वॉल पे, आप अपने हिसाब से देख सकते हैं। प्लस एक चीज़ और बताना चाहता हूँ कि जैसे कि किसी घर में बच्चे होते हैं तो वहाँ पे दीवारें गंदी होने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं, और पतले प्लॉटों में ज़्यादातर ऐसा होता है कि कोई भी अगर चलता है तो हाथ लगने से या फिर बच्चे जो है पेंसिल चला देते हैं। जैसे अब यहाँ से यहाँ तक पैसेज बनाया पूरा, तो आप इसमें क्या करें कि टाइल लगा दें चार या पाँच फुट हाइट तक। उससे क्या है कि आपका ये वॉल जो है वहाँ तक गंदा नहीं होगा, प्लस मेंटेनेंस फ्री हो जाएगा लॉन्ग लाइफ के लिए। ठीक है, उसके बाद हमारा डाइनिंग वाला पार्ट आ जाता है। इसमें हमने यहाँ पे वॉल पे ये सेम किचन वाली टाइल्स हमने यहाँ पे भी रन कर दी है। आप चाहें तो अलग-अलग दो टाइल्स यूज़ कर सकते हैं। प्लस बाथरूम में भी हमने टाइल्स यूज़ किए हुए हैं, आप अपने हिसाब से देख सकते हैं।
प्लस ये आपका किचन है, किचन में आपका फ्रिज यहाँ पे है और ये आपका काउंटर है। उसके बाद जो है आपका बेडरूम यहाँ पे है, बेडरूम की अलमारी की पोजीशन ये है, प्लस एलसीडी यहाँ पे है, बैक वॉल को हमने रेडिश कर रखा है और यहाँ पे आपका बेड आ गया। ठीक है, आप अपने हिसाब से जो भी कलर कॉम्बिनेशन हो आप चूज़ कर सकते हैं, जो भी आपको अच्छा लगता है। उसके बाद हमारा ये टॉयलेट, एक और टॉयलेट है और उसके बाद हमारा एक और बेडरूम है। इसमें हमने बैक पैनलिंग की हुई है पीओपी में, प्लस एक वॉल पे हमने पैरेट ग्रीन कलर का कर रखा है और दूसरे वॉल पे आपकी अलमारी आ जाती है। और इसमें हमने जो फ्लोरिंग यूज़ किया हुआ है वो आपका वुडन फ्लोरिंग है इस बेडरूम में, प्लस दूसरे बेडरूम में भी हमारा वुडन फ्लोरिंग है। वुडन फ्लोरिंग में क्या है कि वुडन में अगर करवाना चाहे तो वो भी ठीक है, प्लस आजकल बहुत सारी टाइल्स भी आ रही हैं वुडन फिनिश में, वो भी आप यूज़ कर सकते हैं। अब हम देख लेते हैं थोड़े से इसके पिक्चर्स। दोस्तों ये हमारा 2D plan है। अब हम इसमें जो बात करने वाले हैं, सबसे पहला जो पॉइंट होगा वो हमारी Costing होगी, दूसरा हमारा कॉलम होगा, तीसरा हमारा जो साइजेस और डिटेल होंगे, ये सारी चीज़ें मैं इसमें बताने वाला हूँ। प्लस हम क्या-क्या चेंज करके इसको किस तरीके से अरेंज कर सकते हैं, मतलब ये जो सेम प्लान में हम क्या डिज़ाइन और कर सकते हैं, वो सारी चीज़ें मैं आपको बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले मैं Costing की अगर बात करूँ तो Costing आपका मिनिमम एक फ्लोर बनाने में आपको 8 लाख खर्च लगने वाला है। ठीक है, ग्राउंड फ्लोर जो है आपको इसमें 8 लाख का खर्चा लगेगा कम से कम। प्लस अगर First Floor बनाते हैं तो उससे थोड़ा सा कम आपको First Floor बनाने में लगेगा, क्योंकि ग्राउंड फ्लोर पे जो है फाउंडेशन में थोड़ा सा ज़्यादा खर्च आ जाता है, इस वजह से Costing बढ़ जाती है। ठीक है, और ये Costing जो है हर स्टेट में सेम नहीं हो सकती, ये Costing आपको हर स्टेट में वेरी करेगी, अलग-अलग हो सकता है। तो इसलिए मैं सजेस्ट यही करता हूँ कि आपके अगर नियर बाई में कोई बन रहा है तो आप वहाँ से गाइडेंस ले सकते हैं। ठीक है, चलिए अब हम बात करते हैं कॉलम की। तो कॉलम की जो प्लेसमेंट होगी आपकी, एक कॉलम यहाँ पे होगा, दूसरा कॉलम यहाँ पे। ठीक है, तो इस हिसाब से मैं आपको बता रहा हूँ। दो कॉलम आपने प्लेस कर दिए यहाँ पे, फिर उसके बाद दूसरा कॉलम यहाँ पे आ जाता है, तीसरी लाइन आपकी कॉलम की यहाँ पे आ जाती है, चौथी यहाँ पे और पांचवी यहाँ पे, और छठी आपकी लास्ट वॉल पे, ठीक है। तो टोटल जो कॉलम्स हमारे पास हो जाते हैं बारह कॉलम्स होते हैं। अगर आप दो फ्लोर तक बनाना चाहते हैं तो आप उसमें नौ बाई बारह के कॉलम यूज़ कर सकते हैं। अगर आप चार फ्लोर बनाना चाहते हैं, बिल्डर फ्लोर टाइप्स अगर बनाना चाहते हैं कि चार फ्लोर दे के हम रेंट पे बना लें, ठीक है, तो उस हिसाब से आपको नौ बाई पंद्रह के कॉलम यूज़ करने पड़ेंगे और उसमें जो सरिये जो होंगे वो बारह या सोलह एमएम के आप यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। अब हम बात करते हैं कि हम इसमें चेंजेस क्या कर सकते हैं। चेंजेस ज़्यादा से ज़्यादा आप क्या करेंगे कि एंट्री करते ही हमारा ड्राइंग रूम आ गया, ये कॉमन सी बात है कि हमारा ये आना चाहिए। उसके बाद एक ड्राइंग रूम में एक कॉमन टॉयलेट होना चाहिए, ये भी बहुत ही ज़रूरी चीज़ है। अगर आप इस चीज़ को नहीं रखना चाहते हैं कॉमन टॉयलेट को, तो आप किचन को साथ में ले आके यहाँ पे डाइनिंग प्लेस कर सकते हैं, ठीक है। किचन को यहाँ पे शिफ्ट कर दीजिए और डाइनिंग, ये जो कॉमन टॉयलेट है, कॉमन टॉयलेट को आप यहाँ पे इस तरीके से प्लेस कर सकते हैं, या फिर आप बेडरूम को ही ये स्टार्टिंग में लेकर आ सकते हैं। ये सारी चीज़ें कर सकते हैं। इसके अलावा इसमें कोई चेंजेस नहीं हो सकता। हाँ, इन अगर वो अलग है कि अगर आपके पास दो साइड रोड है या फिर तीन साइड रोड है, वो फिर थोड़ी सी अलग सिचुएशन हो जाती है। अब हम आपको थोड़े से साइजेस दिखा देते हैं कि इसके साइजेस हमने क्या क्या ले रखे हैं। तो सबसे पहले हमारा आ जाता है सीढ़ी वाला पार्ट। इसका साइज़ हमने छः फुट छः इंच बाय बारह फुट तीन इंच का स्पेस यूज़ किया हुआ है। तीन फुट विड्थ की सीढ़ी जा रही है First Floor के लिए। और सीढ़ी का जो स्टेप डिवाइड करना है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है। कुछ इस तरीके से डिवाइड कीजिए कि वो चढ़ने में आपको कंफर्टेबल फील हो। जैसा कि मैंने बताया कि अगर 10 फुट आप अगर हाइट आप रख रहे हैं तो उसमें कम से कम स्टेप होने चाहिए 15, ठीक है। इस हिसाब से आप कोशिश कीजिए कि आपका प्लान सही हो जाए। उसके बाद एंट्री करते हैं हम अपने घर के अंदर, तो हमारा ड्राइंग रूम एरिया जो है वो बारह सॉरी ये बारह फुट तीन इंच आपकी ये लेंथ है यहाँ से लेके यहाँ तक पूरी, और ये दस फुट जो है यहाँ से लेके यहाँ तक ये विड्थ है, ठीक है। इसमें थोड़ा सा उल्टा कर दिया, डायमेंशन उल्टा हो गया है, लेकिन आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे हमने साइजेस क्या लिया है। ये आपका दस फुट है विड्थ। उसके बाद ये हमारा कॉमन टॉयलेट है, इसमें आपका सही डायमेंशन हमने प्लेस किया हुआ, पाँच फुट आपकी जो है ये विड्थ है और चार फुट जो है इसकी लेंथ है। उसके पीछे शाफ्ट है, इसकी जो विड्थ है वो दो फुट है और लेंथ इसकी भी चार फुट है। इससे क्या होता है कि ये किचन और बाथरूम को वेंटिलेशन मिलती है। प्लस हमारा जो डाइनिंग एरिया है वो आपका सात फुट नौ इंच इस एज से लेके इस एज तक नौ, सात फुट नौ इंच है, प्लस सात फुट दस इंच है आपका पूरा पैसेज लेकर। किचन का साइज़ छः फुट नौ इंच इसकी विड्थ है और आठ फुट छः इंच आपका यहाँ से लेके यहाँ तक है, ठीक है। यहाँ पे आपका कुकटॉप आ जाता है और यहाँ पे आपका सिंक। आप चाहे तो कुकटॉप भी यहाँ पे रख सकते हैं और सिंक, सॉरी सिंक यहाँ पे रख सकते हैं, लेकिन आप फ्रिज फिर यहाँ पे नहीं रख पाएंगे क्योंकि पानी और इलेक्ट्रिसिटी दोनों एक साथ नहीं रखना चाहिए।
तो इसलिए थोड़ा सा डिस्टेंस मेंटेन करके रख सकते हैं आप। और ये जो फ्रिज का जो जगह है वो कम से कम ढाई फुट होना चाहिए। ये हमारा जो पैसेज है वो तीन फुट साढ़े चार इंच चौड़ा है, इससे ज़्यादा भी आप कर सकते हैं अपने हिसाब से। प्लस दूसरा जो बेडरूम का साइज़ है ग्यारह बाई आठ फुट छः इंच का बेडरूम का साइज़ है। उसके बाद बाथरूम का जो साइज़ है वो पाँच फुट बाई पाँच फुट छः इंच का साइज़ है इसका। प्लस शाफ्ट जो है पाँच फुट बाई दो फुट साढ़े सात इंच का इसका लेंथ है। बेडरूम थ्री दस फुट बाई बारह फुट तीन इंच का ये बेडरूम है। यहाँ पे अलमारी, बेड और एलसीडी आपको मिल जाता है। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको ज़्यादा अच्छा लगा होगा, अच्छे से समझ में आया होगा साइजेस वगैरह, इसकी Costing वगैरह। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें जिससे किसी की हेल्प हो सके। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।